Hello doston namaskar, AnitasinghLive में आप लोगों का स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड, आज हम बनाने जा रहे हैं मोदक की रेसिपी और इस मोदक की सबसे ख़ास बात ये है कि इसमें ना सूजी, ना मैदा, ना आटा, ना ही बेसन, ना कोई चावल का आटा बना है। तो बहुत ही लाजवाब, बहुत ही अच्छे से ये रेसिपी बनी है। तो स्टार्ट करते हैं हम। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो कोकोनट का बुरादा आता है, इसको मैंने एक कप बड़ा वाला जो कप आता है मैंने उसमें लिया है और इसको हम मिक्सी के जार में डाल दिया है। फ्रेंड, आपका ज़्यादा अगर छोटा जार है तो आप दो बार में इसको पीस सकते हैं। फिर एक जो छोटा उससे मीडियम आता है उसमें मैंने चीनी भरी हुई है फ्रेंड। तो ये मैंने, मुझे लग रहा है मैं थोड़ी सी चीनी ज़्यादा है इसलिए मैं थोड़ी सी बचा लेती हूँ और इन इन सबको मैंने पीस लिया। देखिए बिल्कुल परफेक्ट इनको पीसने ऐसे भी बन सकता है, पर हमको इसको पीस के बनाने में बहुत ही अच्छे से इसमें सब चीज़ें अच्छे से मिल जाती है और अच्छे से ये बिल्कुल चिकना सॉफ्ट बन जाता है। देखिए कितना अच्छे से परफेक्ट चीनी के साथ पीसने में आपको कोई दिक्कत नहीं, रोक रोक के पीसोगे तभी बन जाएगा। फिर हमने ये लिया है मिल्क पाउडर फ्रेंड, ये one fourth cup milk powder है और मैंने हाफ कप और लिया है। इन सबको हमको अच्छे से मिला लेना है परफेक्ट अच्छे से दाएं बाएं करते हुए, जिससे कि हमारा जो है बैटर हर जगह अच्छे से जाए। फिर हमको जो मलाई है, जो मलाई है दूध है, ये नॉर्मली बाहर टेम्परेचर का ही है, ना जाकर ना ठंडा है ना गर्म है। तो आप लोग दे सकते हो। मैंने इसमें चार चम्मच दूध डाला है और इतना बहुत है हमारे जितना जिस हिसाब से आप लोगे मेजरमेंट, तो इसके लिए हमको मलाई के साथ ही इसमें दूध को ऐड करना है। इसको हमको अच्छे से मिला लेना है आटा के फॉर्म में, बिल्कुल मिलाते हुए इसको हमको आटा के फॉर्म में सेट कर लेना है। फ्रेंड, अगर आपका गीला हो जाए तो आप इसमें एक काम कर सकते हैं, मिल्क पाउडर और भी इसमें यूज कर सकते हैं एक से दो चम्मच। पर मैंने जितना जिस रेशियो से बताया, आपका चम्मच छोटा या बड़ा किसी टाइप का भी हो सकता है ना फ्रेंड, तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान देना। इस तरह से हमको अपना आटा अच्छे से सेट कर लिया। मैंने हैंड वॉश करके अच्छे से इसको देखिए बिल्कुल परफेक्ट चिकना हमारा आटा डो हो। इतना मैंने साइड में रख दिया क्योंकि मुझे इसमें ती, तीन पार्ट करने हैं। ये वाला ज़्यादा था तो इसमें मुझे तीन पार्ट बराबर पार्ट करने हैं, इस बात का आप ध्यान देना। और इसमें हम ये फूड कलर है फ्रेंड, ये बहुत ही अच्छे जेल कलर फूड कलर है, बहुत ही आस आ, मतलब अच्छे होते हैं, तो आप लोग ये यूज कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर आपके पास सूखा वाला ही फूड कलर हो तो आप उसको भी यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं। ये मेरे तीनों एक ही कलर के हैं, ग्रीन है, येलो है और रेड है फ्रेंड। तो इन सबको हम मिला लेते हैं। पहले मैं मिलाती हूँ रेड कलर वाला और इसी में हमको बहुत अच्छे से ये मिल जाता है। देखिए इस तरह से मिलाते मिलाते इस टाइप का हो गया, थोड़ा ज़्यादा कलर हो गया है फ्रेंड, पर फ्रेंड ये कलरफुल होने से ही बिल्कुल अच्छा लगता है। फिर हम ग्रीन वाला कलर मिला लेते हैं।
फ्रेंड इनको हाँ हैंड वॉश करते रहना, वरना एक दूसरे में लग मतलब कलर आ जाता है तो थोड़ा सा देखने में अच्छा नहीं लगता। तो मैंने तीनों कलर को अच्छे से सेट कर लिया है, मिला लिया है। देखिए फिर हम क्या करते हैं, येलो वाला पार्ट लेते हैं और इसको हम थोड़ा सा चकले पर या स्लाइस में आप नीचे फर्श पर आप इसको गोल गोल रोल रोल करिए। इस टाइप से आपको चाकू की सहायता से फ्रेंड काट लोगे तो बहुत ही इजी तरीके से ये कट जाते हैं। सेम साइज के भी कटते हैं और कोई दिक्कत नहीं आती। इस तरह से आपको क्या है, इसके जो हैं पार्ट इसके बना लेने हैं। तो इस हिसाब से फ्रेंड आप बनाओगे तो बहुत अच्छे से आपके ये मोदक बन जाते हैं। तो इस तरह से हम क्या है सारे अपने बना लेते हैं इसी टाइप के, इसी साइज के ही फ्रेंड बनाने, ना छोटा हो ना बड़ा हो, इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान देना, कोई दिक्कत नहीं आती है, आराम से बन जाते। तो मैंने येलो वाले देखिए पूरे बना लिए हैं। फिर अब हम लेते हैं ग्रीन वाले, तो इनको भी हम वैसे ही सरफेस पे हम इसको अच्छे से करते हैं। और हम अपना जो रेड वा, येलो वाला मैंने जो बनाया था उसके हिसाब से ही उस, इसकी कटिंग कर लेते हैं ग्रीन वाले की। तो इस हिसाब से आप चाकू से फ्रेंड काटोगे तो यकीन मानिए फ्रेंड ये बहुत ही अच्छे से और इजी तरीके से कट जाते हैं। अगर आपका ये बैटर जो है थोड़ा सा गीला हो रहा हो तो आप एक काम कर सकते हैं, इसको बीच-बीच में आप फ्रिज में रखते जाइए, बिल्कुल सेट हो जाता है। ये थोड़ा सा गीला हो जाता है कलर डालने के बाद, कोई दिक्कत नहीं आती फ्रेंड, पर अच्छे से ये बन जाता है। अगर आपका गीला हो रहा तो आप दो मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए फ्रिज में रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है। तो मेरा ग्रीन वाला पार्ट भी बन गया है। अब हमको क्या करना है, येलो पार्ट भी इसी तरह से ही आपको कर लेना है। देखिए मैंने तीनों कलर में वैसे ही टेक्निक अपनाई है जिस हिसाब से मैंने येलो, ग्रीन और ये रेड में मतलब लगा रहे हैं। तो इस हिसाब से ही आप भी बना लेना। ये टेक्निक लगाने से क्या है, आपका सेम साइज का और बिल्कुल ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और इस तरह से आपका भी बन जाएगा। तो देखिए मैंने इस तरह से आप भी बना लेना। तो फ्रेंड अगर इतनी देर हमारा वीडियो वॉच किया है, देखा है, तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड। तो इस तरह से देखिए हम, हमने रेड वाला भी जो है उसकी भी हमने अच्छे से इसके भी सेम साइज के बना, बना लिए हैं। तो आप ये इस प्रोसेस से बनाना है तो बढ़िया अच्छे से बन जाएंगे। फिर हमको जो हमने जो बचा के रखा था वो हमको लेना है, उसके तीन लड्डू पार्ट कर लेने हैं, क्योंकि फ्रेंड ये मैंने जो बनाए हैं तीन लड्डू के हिसाब से ही बनाया है। जो बच जाएगा उसका हम अलग से मोदक बना लेंगे। जिस हिसाब के से आपके पास बैटर हो उस हिसाब से आप इसके साइज रख सकते हैं। तो मेरे पास इस हिसाब से बैटर है तो मैंने इस तरह से रखा है। फिर हमको क्या करना है, ये अपना व्हाइट वाला भी ज़्यादा तो नहीं बन पाएंगे क्योंकि ये कम है फ्रेंड। तो मैंने इसमें क्या किया, तीन ही बनाए हैं। अगर आपके पास ज़्यादा है तो आप भी इसके और भी पार्ट बना सकते हैं। तो इस तरह से मैंने देखिए तीन पार्ट इसके भी बना के रेडी कर लिए हैं।
तो ये ये काम आपको ये सब चीज़ें रेडी करके रख लेना है, तभी इसके बाद सारा प्रोसेस और स्टार्ट होगा। फिर क्या है, मैंने ये ग्रीन वाला उठाया है, अच्छे से इसको थोड़ा सा छोटा लग रहा था तो मैंने इसको बड़ा किया है। फिर येलो वाला भी इसको इसी साइज़ का सेट किया है, फिर ये जो रेड वाला, मैंने ये तीनों को अच्छे से चिपका के सेट कर दिया है। देखिए बिल्कुल इस हिसाब से। फिर मैंने व्हाइट वाला बीच में रखा है, फिर से मैंने ग्रीन वाला ही लिया है और फिर येलो वाला। इस हिसाब से फ्रेंड आप बनाओगे तो आपका बढ़िया से ही शेप भी आ जाएगा और एक साइज का हमको सेट कर लेना है, ऊपर से भी नीचे से भी फ्रेंड। तो इस तरह से हमको सेट कर लेना है, इसी हिसाब से आप भी कर लेना। बहुत ही बेहतरीन ये रेसिपी मोदक बनते हैं, तो बढ़िया से बना लेना है आपको भी ये डिज़ाइन बहुत ही इजी तरीके से। फिर हमको इसको थोड़ा सा गोल करते हुए फ्रेंड इसको बना लेना है, क्योंकि ये फ्लावर टाइप का बन जाएगा। अभी इसको थोड़ा प्रेस करेंगे नीचे दबाते हुए अच्छे से, जिस और इसके जो बीच का पार्ट है उसको हमको थोड़ा सा आगे की तरफ लाते हुए इसको हमको पूरा बीच तक, कॉर्नर तक, बिल्कुल सेंटर तक इसको अच्छे से मिला लेना है फ्रेंड। तो इस हिसाब से आप भी कर लेना, बहुत ही इजी तरीके से हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं। देखिए कितना अच्छे से ये लग रहा है ना फ्लावर टाइप का। तो ये देखिए मेरा बिल्कुल सेट हो गया। अब हमको क्या करना है, अपनी गदेली की सहायता से हमको इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना है, जिससे कि ये थोड़ा सा फैल जाए और ये बड़ा हो जाए, हमको कोई दिक्कत नहीं है। तो इस टाइप देखिए इधर बिल्कुल क्लीन है, बिल्कुल अच्छे से दिख रहा है और पीछे की साइड थोड़ा सा आ, मतलब आ, अलग सा लगता है फ्रेंड। तो आपको क्या करना है, जो पीछे का साइड था उसको हमको अंदर की तरफ करना है, जिससे कि हमारी डिज़ाइन भी अच्छे से आए। फिर हमको एक गोल जो बचाया था वाइट वाइट वाला गोल, उसको हमको सर्किल कर लेना, उसको बीच सेंटर में रख लेना और इसको इसी में दबाते हुए अच्छे से सेट कर लेना है। देखिए इस हिसाब से आपको भी कर लेना है, कोई दिक्कत नहीं आती है। सारे पार्ट को बीच में लाना है और इसको अच्छे से सेट कर लेना है। देखिए मोदक बिल्कुल बीच तक सेंटर तक लाइए अच्छे से और इसको सब अच्छे से मिला लेना है बिल्कुल बीच में। तो इस हिसाब से फ्रेंड आप बनाना, आपके भी बहुत ही परफेक्ट ये मोदक बन के रेडी होंगे। और फ्रेंड ये इतने ज़्यादा tasty हैं कि बिना गैस जलाए आपके ये मोदक रेडी हो जाते हैं फ्रेंड। इस बात का भी आप ध्यान देना, इसमें बिल्कुल भी गैस चूल्हे की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आपका ऐसे ही बन जाता है। तो ये देखिए मेरा फर्स्ट मोदक बन के रेडी हो गया है। तो इस तरह से आप भी बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करना फ्रेंड। ये बहुत ही tasty और बहुत ही लाजवाब ये मोदक लगते हैं। तो आप लोग इसी प्रोसेस से बना लेना, बहुत ही tasty ये लगने वाले हैं। तो फ्रेंड इस तरह से हम भी फिर से एक बार ट्राई करते हैं, जिससे कि अगर आपको कहीं पर भी कंफ्यूजन रहा हो तो दोबारा आप इसमें देख सकते हैं। एक बार और मैं आपको करके दिखा रही हूँ। इसी तरह से आपको सेट कर लेना है अच्छे से सेम साइज का, और इसको सेट गोल करते हुए ही इसको कर लेना है। देखिए फ्रेंड ग्रीन ग्रीन हो गया, मैंने इसमें ग्रीन थोड़ा ज़्यादा लगा लिया, एक इसमें थोड़ा ज़्यादा हो गया, कोई दिक्कत नहीं। फिर मैंने ये रेड वाला और बीच में अच्छे से सेट कर दिया। तो इस तरह से आपको सेट करके बाद थोड़ा सा दबाना, प्रेस प्रेस करना है और अच्छे से इसको सेट कर लेना। देखिए फिंगर की सहायता से इसको आगे की तरफ जो पॉइंट बीच वाला पॉइंट है उसकी तरफ लाना है आपको, कोई दिक्कत नहीं आती है। बहुत ही इजी तरीके से और आसान तरीके से ये बन जाता है। देखिए पूरा सेंटर अच्छे से बंद हो गया है और कितना सुंदर लग रहा है। इसमें कलर कितने अच्छे अच्छे आए हैं फ्रेंड। वीडियो में भी इतना अच्छा लग रहा है, आप लोग देख ही रहे हैं, और रियल में भी बहुत अच्छा लगा है। जब कोई फ्रेंड जब कोई चीज़ अच्छी देखने में लगती है तो खाने में उसका टेस्ट अलग ही हो जाता है, सौ गुना बढ़ जाता है, है ना। आप लोगों ने भी देख देखिए पीछे साइड कैसा आया है और आगे साइड कैसा है। तो आप लोगों को बस इतना ही ध्यान देना है, जो पीछे साइड का है उसको हमको ऊपर करना है और जो जो फ्रंट में है उसको हमको बाहर की तरफ करना है। इस बात का भी थोड़ा सा ध्यान देना फ्रेंड। मैंने ये देखो गलती कर रही थी, पर हमको इस साइड रखना है, जिससे जो फिनिशिंग आई है उसको हमको बाहर की तरफ रखना। इस तरह से हमको मोल्ट मतलब करते हुए दबाते हुए इसको आगे ले जाना है और जो गोल सर्किल जैसा लड्डू बना के रखा है उसको हमको पूरा कवर कर लेना है पॉइंट तक। तो इस हिसाब से ही फ्रेंड आपको बनाना है, कोई दिक्कत नहीं आती है। बहुत ही इजी तरीके से और आसान तरीके से ये बन जाते हैं मोदक। तो बहुत ही इजी तरीके से और आसान तरीके से ये मोदक आप बनाइए, बिना मोल्ड के भी ये बनते हैं और बहुत ही इजी तरीके से भी बनते हैं फ्रेंड। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना, आप लोगों से रिक्वेस्ट है। तो ये देखिए हमारे सारे मोदक बन के रेडी हो गए। ये जो लास्ट वाला जो मोदक मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मेरे बचे कुचे मोदक जो रेश उसमें सामान था उसका बना हुआ है, तो मैंने उसको रख दिया है साइड में। फिर अब हमको फॉग लेना, चम्मच लेना, चाकू लेना, जो आपको कंफर्ट कंफर्ट लगे उस उस इस, उसके इसमें डिजाइन बना लेना है। पहले तो फ्रेंड इसमें चार पार्ट में डिजाइन बनाना है। जैसे प्लस का जो चिन्ह नहीं होता है उसी हिसाब से हमको इसमें प्लस टाइप का बना लेना है चार पार्ट में। ये देखिए उस सेंटर से इस सेंटर और इस सेंटर से उस सेंटर, तो इस तरह से आप बना लेना है फ्रेंड। अगर आपको बहुत पतला पतला बनाना है तो जो आपकी नाइफ हो, चाकू हो, उससे आप बहुत पतले पतले इसमें बना सकते हैं, तो और भी अच्छी डिजाइन बनती है। पर मैंने थोड़ा मोटे मोटे डिजाइन का ही फॉक से ही बनाया है।
ये फ्रेंड मैं बनाने के चक्कर में ये थोड़ा सा वीडियो आपको दिख नहीं रहा है तो माफ़ी चाहते हैं, जैसे थोड़ी डिज़ाइन देखने में आप लोगों को तकलीफ़ भी हो सकती है, पर इसी तरह से हमको आप अपने सारे तरफ सब जगह से अच्छे से कर लेना है। इसको करने में भी कोई दिक्कत नहीं आती, आप इजी तरीके से कर सकते हैं। देखिए मैं बनाने के चक्कर में ये आपको दिखाना भी थोड़ा-थोड़ा कम ही दिख रहा था ना, तो इस तरह से देखिए अभी परफेक्ट दिख रहा है। तो आपको इसी तरह से बना लेना है। ये बहुत ही इजी तरीके से बन जाते हैं, ना ही इसमें आटा लगा है, ना ही बेसन है, ना ही इसमें चावल का आटा है, ना बेसन है, मतलब इसमें हम जो, जो घरेलू चीज़ें हैं उन, उनसे नहीं, और बहुत ही ये tasty स्वादिष्ट ये मिठाई बन के रेडी होती है। अगर आपको और पतले करने हैं तो आप चाकू की सहायता से इसमें बीच में जो एक एक लेयर है उसमें फिर से बीच में कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने अच्छे से सारे अपने ये बना लिए हैं और कितने अच्छी डिज़ाइन लग रही है ना। देखिए बहुत ही परफेक्ट ये मोदक बन के रेडी हुए हैं। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करना, हमको बहुत अच्छा लगेगा आप लोग ट्राई करोगे तो। तो ये जो कुछ थोड़ा बचा कुचा था इसको हमने थोड़ा सा एक में ही तीनों कलर का मिला दिया है फ्रेंड, और इसकी हम छोटे-छोटे गोले बना लेंगे, जिससे कि इसके ऊपर अभी ऐसे भी वैसे अच्छे लग रहे हैं, पर इस तरह से थोड़ा सा बना लोगे तो टोपी साइड टोपी टाइप का बन जाएगा और अच्छी डिज़ाइन भी देखने में भी लगेगी। और किसी पेन की सहायता से इसमें डिज़ाइन आप बना सकते हैं। देखिए मैंने गोल गोल करके रख दिया है और इस तरह से आपको पेन से, पेंसिल से या किसी चीज़ से भी आप इसमें दबा दीजिए और इस तरह से आपके ये अच्छे से बन जाएंगे। इसमें आपके शुगर बॉल जो होते हैं, शुगर छोटी-छोटी मोतियाँ होती हैं, वो भी आप इसके बीच में रख देंगे तो बहुत ही अच्छे से बन जाते हैं फ्रेंड। तो अभी।